उनसठ हजार करोड़, जी हां दोस्तों, उनसठ हजार करोड़ की तमाम परियोजनाएं, तमाम प्रोजेक्ट लेने के बावजूद नीतीश कुमार narendra modi के साथ नहीं है। नीतीश कुमार को इतना बड़ा पैकेज सरकार ने अपने बजट में दे दिया, दरअसल कीमत अदा कर दी उस समर्थन की जो नीतीश कुमार ने narendra modi की सरकार को दे रखा है। इसके बावजूद नीतीश कुमार narendra modi से दूरियां बनाए हुए हैं। जब प्रधानमंत्री ने नीति आयोग की बैठक की तो इस बैठक में नीतीश कुमार नहीं पहुंचे। ममता बनर्जी पहुंची, लेकिन ममता बनर्जी ने सरकार की बखिया उधेड़ दी, अपनी बात न कहने देने और माइक बंद कर देने का आरोप लगा दिया। लेकिन नीतीश कुमार, नीतीश कुमार तो सत्ता के भागीदार हैं। नीतीश कुमार तो दिल्ली में narendra modi की सरकार के साझीदार हैं, बिहार में भाजपा के समर्थन से मुख्यमंत्री हैं। इसके बावजूद नीतीश कुमार नीति आयोग की बैठक में नहीं गए। यानी ममता बनर्जी से बड़ा झटका तो नीतीश कुमार दे रहे हैं। नीतीश कुमार बैठक में क्यों नहीं गए? क्या वो अस्वस्थ थे, बीमार थे? बिल्कुल नहीं, नीतीश कुमार बिल्कुल ठीक थे। तो क्या फिर नीतीश कुमार का कोई ऐसा कार्यक्रम लगा था जहां जाना बेहद जरूरी था? बिल्कुल नहीं। नीतीश कुमार का ऐसा कोई भी निजी या सरकारी कार्यक्रम नहीं था जिसमें जाना नीति आयोग की बैठक से ज्यादा जरूरी था। तो फिर नीतीश कुमार क्यों नहीं गए? बहाना क्या दिया गया? नीतीश कुमार की पार्टी की तरफ से यह कहा गया कि नीतीश कुमार झारखंड जेडीयू के तमाम नेताओं के साथ मीटिंग कर रहे थे, इस वजह से वो प्रधानमंत्री की इस मीटिंग में नहीं गए। अब दोस्तों, जिस सरकार ने नीतीश कुमार के लिए पिटारा खोल दिया, narendra modi ने दिल पर पत्थर रखकर हजारों करोड़ की परियोजनाएं नीतीश कुमार को दे दी, इसके बावजूद नीतीश कुमार नीति आयोग की बैठक में नहीं गए, प्रधानमंत्री को धन्यवाद देने नहीं गए, उल्टा झारखंड नेताओं के साथ, जो जेडीयू के नेता हैं उनके साथ बैठक कर रहे थे। अब दो वजह दोस्तों समझ में आती हैं, उन दो वजहों को बड़े गौर से सुनिएगा। पहली सबसे बड़ी बात निकलकर यह सामने आती है कि नीतीश कुमार विशेष राज्य का दर्जा न मिलने से नाराज हैं, यानी उनसठ हजार करोड़ का पैकेज भी नीतीश कुमार की नाराजगी को दूर नहीं कर सका। और दूसरा, नीतीश कुमार झारखंड के विधानसभा चुनाव में अपनी पार्टी के प्रत्याशी उतारना चाहते हैं और इस बात के लिए उन्होंने भारतीय जनता पार्टी को संकेत भी दे दिया है, लेकिन भाजपा इस बात पर तैयार नहीं है कि नीतीश कुमार की पार्टी झारखंड में अपने प्रत्याशी उतारे। तो अपने तेवर दिखाने के लिए नीतीश कुमार ने झारखंड के जेडीयू नेताओं के साथ बैठक शुरू कर दी और यह मंथन शुरू कर दिया कि आखिर किन-किन सीटों पर प्रत्याशी उतारे जाएंगे। और अब भाजपा को यह समझ में नहीं आ रहा कि जब नीतीश कुमार को सब कुछ दे दिया गया है तो फिर वो झारखंड की तरफ क्यों देख रहे हैं। दरअसल नीतीश कुमार तो महाराष्ट्र की तरफ भी देख रहे हैं। नीतीश कुमार झारखंड महाराष्ट्र दोनों राज्यों में जो विधानसभा चुनाव होना है वहां अपने प्रत्याशी लड़ाना चाहते हैं। अब भाजपा को लग रहा है कि इतना बड़ा पैकेज दे दिया, अब नीतीश कुमार चुपचाप साथ देंगे, लेकिन नहीं। नीतीश कुमार एक तरफ तो चुनावी बैठकें कर रहे हैं तो दूसरी तरफ दिल्ली जाकर उन्होंने प्रधानमंत्री narendra modi की जो बैठक थी, नीति आयोग की बैठक थी, उसमें वो नहीं गए। भाजपा को लगता था नीतीश कुमार बुके लेकर दिल्ली दौड़ेंगे, narendra modi को बुके देंगे, धन्यवाद दे देंगे, लेकिन ऐसा कुछ नीतीश कुमार ने नहीं किया। यानी ममता बनर्जी तो विपक्ष की नेता हैं, वो narendra modi के खिलाफ अगर कुछ बोलती हैं, सरकार के खिलाफ अगर कुछ बोलती हैं तो फिर भी समझ में आता है, लेकिन नीतीश कुमार जो narendra modi के साथ हैं, जो narendra modi के गठबंधन में हैं, एनडीए के घटक दल हैं, वो नीतीश कुमार आखिर narendra modi से दूरियां क्यों बना रहे हैं? क्या इतना बड़ा बजट मिलना भी नीतीश कुमार को संतोष नहीं दे रहा? और नीतीश कुमार विशेष राज्य के दर्जे के न मिलने से इतना नाराज हो गए कि उन्होंने दिल्ली से दूरी बना ली और संदेश देने के लिए वो झारखंड के janata dal united के नेताओं के साथ बैठक करते रहे ताकि दिल्ली को इस बात का इल्म हो जाए, दिल्ली को इस बात की जानकारी मिल जाए कि नीतीश कुमार कभी भी कुछ भी कर सकते हैं। इसलिए विशेष राज्य का दर्जा और झारखंड और महाराष्ट्र में सीट शेयरिंग में सीटें अगर ना मिली तो फिर नीतीश कुमार कुछ ऐसा कर देंगे जिसके बारे में narendra modi, अमित शाह, जेपी नड्डा, इन तमाम नेताओं ने सोचा नहीं होगा। बिहार में कुछ ऐसा झटका दे देंगे जो narendra modi को परेशान कर देगा। और दोस्तों, जाहिर सी बात है कि अगर नीतीश कुमार ने झटका दिया तो उसका असर दिल्ली में narendra modi की सरकार पर भी होगा। यानी नीतीश कुमार के तेवर अभी भी वैसे ही हैं। narendra modi कतई ये ना सोचे कि इस पैकेज से नीतीश कुमार मैनेज हो गए हैं। नीतीश कुमार पलटने के लिए देश की सियासत में मशहूर हैं और वो कभी भी पलट सकते हैं।